सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाइए बेल आइकॉन ताकि हमारे वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। इस वीडियो में हम autocad में Layers Toolbar के बारे में डिटेल में जानेंगे और देखेंगे कि हमें autocad में Layers Toolbar का क्या यूज़ है, इसके हमें क्या फ़ायदे हो सकते हैं और हम Layers Toolbar को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। इन तीनों टॉपिक्स के बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में जानने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक Layers Toolbar अवेलेबल है और यहाँ पर एक प्रॉपर्टीज़ toolbar अवेलेबल है। तो Layers Toolbar के बारे में जानने से पहले आपको यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ toolbar के बारे में जानना ज़रूरी है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले प्रॉपर्टीज़ toolbar के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर जो प्रॉपर्टीज़ toolbar हमें नज़र आ रहा है, इसमें हमें अपने ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टीज़ नज़र आते हैं। तो जो कुछ भी ऑब्जेक्ट हम इस पेज में क्रिएट करते हैं उसके प्रॉपर्टीज़ हमें यहाँ पर नज़र आते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो फर्स्ट प्रॉपर्टी हमें नज़र आ रही है वो है कलर। अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो हमें ऑब्जेक्ट का कलर यहाँ पर नज़र आएगा। आप अपने ऑब्जेक्ट को कोई भी अलग कलर दे सकते हो। डिफ़ॉल्ट यहाँ पर बाय लेयर सिलेक्टेड है। उसके बाद यहाँ पर आप लाइन थिकनेस सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ से आप लाइन की थिकनेस सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर जो थर्ड प्रॉपर्टी आती है इसमें आप लाइन के टाइप सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि hidden line, centre line, zigzag line, कोई भी लाइन अगर आपको सिलेक्ट करना है तो यहाँ से लाइन टाइप से आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर डिफॉल्ट में जो सिलेक्टेड है वहाँ पर बाई लेयर है। तो इस बाई लेयर का मतलब क्या होता है कि बाई लेयर का यहाँ पर मतलब है अकॉर्डिंग टू लेयर, मतलब यहाँ पर जो लेयर में जो सेटिंग्स होंगे वही सेटिंग्स आपको यहाँ पर नजर आएंगे। यहाँ पर देखिए आप इस लेयर toolbar में देख सकते हो कि ये जो लेयर में जो कलर है वो वाइट कलर है, तो यहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट का कलर भी वाइट कलर का नजर आएगा। उसी तरह से जो यहाँ पर वेट सिलेक्टेड होगा इस लेयर में वही लेयर की थिकनेस आपको यहाँ पर नजर आएगी। उसी तरह से लाइन टाइप जो आपने यहाँ पर लेयर में सेट किया होगा वही लाइन की टाइप आपको यहाँ पर नजर आएगा। तो अगर आपने इसमें हिडन सेट किया है तो यहाँ पर हिडन नजर आएगा। अगर आप यहाँ पर बाय लेयर रखते हो तो यहाँ पर जो कुछ भी इंफॉर्मेशन है वो इस लेयर के अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट होगी। तो जैसा कि मैं आपको एक एग्जाम्पल बना के दिखाता हूँ, अगर आप यहाँ पर लेयर पे जाते हो और यहाँ पर अगर आप वाइट यहाँ पर क्लिक करते हो इस कलर के बटन पे, तो यहाँ पर अगर आप चेंज कर देते हो ग्रीन कलर, ओके कर देते हो यहाँ पर, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर कलर यहाँ पर चेंज हो गया है ग्रीन कलर। उसी तरह से कोई भी अगर आप यहाँ पर लेयर में सेटिंग करते हो तो ऑटोमेटिकली यहाँ की इंफॉर्मेशन यहाँ पर आपकी सेट हो जाएगी। तो अगर आप यहाँ से कोई भी चेंज करते हो, अगर आप यहाँ से रेड कलर कर देते हो तो आप जो कुछ भी अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्रिएट करोगे वो रेड कलर में नजर आएगा।
और अगर आप यहाँ से हिडन टाइप सिलेक्ट कर देते हो, लाइन की यहाँ पर टाइप सिलेक्ट करते हो, अदर में लोड करते हो, यहाँ पर लोड करने के बाद अगर यहाँ पर आप हिडन ले लेते हो, हिडन ओके, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैं अगर लाइन को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हिडन कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पर हिडन हो जाता है। तो यहाँ पर अगर आप बाय लेयर नहीं रखते हो और बाय लेयर की जगह कोई और सेटिंग कर देते हो तो ऑब्जेक्ट उसी कलर और उसी प्रॉपर्टी के साथ ड्रॉ होगा। मगर यहाँ पर भी आप बाय लेयर रखते हो तो आपका जो ऑब्जेक्ट यहाँ पर ड्रॉ होगा वो अकॉर्डिंग टू लेयर ड्रॉ होगा। उम्मीद है आपको यहाँ पर प्रॉपर्टीज toolbar का यहाँ पर यूज समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम लोग स्विच करते हैं Layers Toolbar में। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक layers है। सबसे पहले मैं आपको layers का मीनिंग यहाँ पर समझा देता हूँ। layers का मतलब जनरली यहाँ पर एक ग्रुपिंग टाइप का होता है। मतलब autocad के ड्राइंग में आप अपने ऑब्जेक्ट्स को अलग अलग ग्रुप में डिवाइड कर सकते हो। जैसे कि अगर हम लोग कोई प्लान बनाते हैं तो उसमें आप विंडोज़ का अलग ग्रुप बना सकते हो, डोर्स के अलग ग्रुप बना सकते हो, furniture, walls, staircase, porch, column, hatching, dimensions, तो इस तरह के अलग अलग ग्रुप्स क्रिएट कर सकते हो। तो इन्हीं ग्रुप को हम लोग layers बोलते हैं। तो autocad में आप ग्रुप या फिर लेयर बोल सकते हो। तो यहाँ पर layers आप देख सकते हो, यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर एक लेयर अवेलेबल है पहले से ही, जो कि यहाँ पर जिसका नाम है यहाँ पर जीरो लेयर, और इस लेयर का कलर हमने सेट कर रखा है ग्रीन। तो यहाँ पर डिफॉल्ट में autocad हमें एक लेयर प्रोवाइड करता है, और अगर आप चाहो तो एक्स्ट्रा layers भी बना सकते हो या फिर एक्स्ट्रा ग्रुप्स भी बना सकते हो। जैसा कि अगर मैं आपको यहाँ पर प्लान दिखाता हूँ तो अगर आप ये प्लान देख सकते हो तो ये पूरी तरह से एक लेयर में बनाया गया है। तो हमने यहाँ पर देखिए सारे ऑब्जेक्ट्स को अलग अलग कलर देकर यहाँ पर बनाया है। विंडोज़ का कलर अलग है, छज्जा का कलर अलग है, टेक्स्ट का कलर अलग है, यहाँ पर फर्नीचर्स को अलग बनाया है, डायमेंशन का कलर अलग है। तो हमने ये जनरली सारा एक लेयर में बनाया है। तो आप अगर यहाँ पर क्लिक करते हो इस बार Layers Toolbar पे यहाँ पर, तो आपको बहुत सारे layers यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जो यहाँ पर जीरो लेयर है जो autocad डिफॉल्ट हमें प्रोवाइड करता है वो यहाँ पर हमने रखा हुआ है, इसका हम लोग ज़्यादा यूज़ नहीं करते। फर्स्ट लेयर यहाँ पर वॉल्स का लेयर है, डोर्स का लेयर है, विंडोज़ का लेयर है, छज्जा, टेक्स्ट, हैचिंग, यहाँ पर staircase, porch, column, furniture, dimensions, और यहाँ पर अलग अलग layers यहाँ पर हमने बनाए हुए हैं। तो इन layers का हम लोग अब यूज़ देखने वाले हैं कि इसके क्या फ़ायदे होते हैं हमें layers बनाने के। तो जैसा कि आप यहाँ पर कोई भी लेयर अगर सिलेक्ट करते हो, अगर आप यहाँ पर छज्जा की लेयर सिलेक्ट करते हो तो छज्जा की लेयर में जो कुछ आपने सेटिंग्स किए होंगे वही सेटिंग्स आपको यहाँ पर प्रॉपर्टीज toolbar में नजर आएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो कि अकॉर्डिंग टू लेयर यहाँ पर पिंक कलर है और अकॉर्डिंग टू लेयर यहाँ पर जो लाइन टाइप है वो यहाँ पर हिडन लाइन टाइप है। तो अगर मैं इस लेयर में कोई भी ऑब्जेक्ट ड्रॉ करता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर लाइन ड्रॉ करता हूँ कोई भी, तो ये लाइन जो ड्रॉ होगी वो डॉटेड लाइन में ड्रॉ होगी, देख सकते हो आप।
ये जो डॉटेड पैटर्न है, हिडन पैटर्न, इसमें ड्रॉ हो रहा है और इसका कलर भी हमें अकॉर्डिंग टू लेयर मिल रहा है, पिंक कलर में ये ड्रॉ हो रहा है। तो जो लेयर आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे उसी लेयर का कलर और उसी लेयर के प्रॉपर्टीज जो आपने इस लेयर में सेट किए होंगे उसी तरह के ऑब्जेक्ट्स ड्रॉ होंगे। तो समझो मैं यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर स्टेयरकेस ले लेता हूँ तो स्टेयरकेस में जो सेटिंग है वो है ग्रीन कलर और यहाँ पर जो अगर देख सकते हो आप ग्रीन कलर सेट है और लाइन टाइप जो है वो नॉर्मल लाइन टाइप है। इसी तरह से अगर आप यहाँ पर वॉल लेते हो तो वॉल अगर लेते हो तो वॉल का कलर यहाँ पर व्हाइट है, यहाँ पर लाइन वेट सेट किया गया है वॉल के लिए। तो यहाँ पर आप डार्क थिकनेस सेट कर सकते हो यहाँ पर वॉल के लिए, ताकि आपके प्रिंटिंग में जो है आपके वॉल्स डार्क में नजर आए। तो चलिए यहाँ पर आपको एक यूज तो मैंने बता दिया है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि और क्या फायदे हो सकते हैं हमारे layers से। तो यहाँ पर अगर मैं layers में जाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर विंडो में अगर मैं यहाँ पर फर्स्ट बटन देखता हूँ तो यहाँ पर ऑन ऑफ लेयर है। यहाँ पर आप देख सकते हो टर्न ए लेयर ऑन और ऑफ। अगर आप इस बटन का इस्तेमाल करते हो तो आप अपने प्लान से विंडोज को हाइड कर सकते हो। जैसा कि मैं अगर इसे ऑफ करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे प्लान से जितने भी विंडोज यहाँ पर थे वो सारे विंडोज यहाँ पर हाइड हो चुके हैं। उसी तरह से अगर आप यहाँ पर शो कर देते हो तो यहाँ पर फिर से शो हो जाएंगे। तो अगर आपको आपका प्लान विदाउट विंडोज प्रिंट करना है तो आप विदाउट विंडोज प्रिंट कर सकते हो। आपको अगर आपके प्लान में छज्जा नहीं चाहिए तो आप हाइड कर सकते हो, इसे फिर से ऑन कर सकते हो इसी तरह से। उसी तरह से अगर आपको आपके प्लान में कॉलम्स नहीं चाहिए तो कॉलम को हाइड कर सकते हो। इस तरह से आप प्रिंट कर सकते हो या फिर ऑन करके प्रिंट कर सकते हो। या फिर आपको अगर आपका प्लान विदाउट फर्नीचर प्रिंट करना है तो आप यहाँ पर फर्नीचर लेयर को ऑफ कर सकते हो। जैसा तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि फर्नीचर लेयर अवेलेबल है, तो यहाँ पर मैं फर्नीचर लेयर को ऑफ कर देखता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जितने भी फर्नीचर हमने बनाए थे वो सारे फर्नीचर यहाँ पर हाइड हो चुके हैं। तो आप अपने प्लान को विदाउट फर्नीचर और विद फर्नीचर भी आप यहाँ पर प्रिंट कर सकते हो। तो इस तरह से आप हाइड शो का इस्तेमाल यहाँ पर layers में कर सकते हो। चलिए और देखते हैं यहाँ पर यहाँ पर सेकंड ऑप्शन यहाँ पर फ्रीज का ऑप्शन है। तो फ्रीज का ऑप्शन सेम इसी तरह का यूज होता है टर्न ऑफ लेयर की तरह ही। तो अगर आप इसे फ्रीज कर देते हो तो वो लेयर आपको नजर नहीं आएगा। देखिए सारे टेक्स्ट हमारे यहाँ पर हाइड हो जा रहे हैं हमारे प्लान से। उसी तरह से हैचिंग को भी हाइड करना है तो हैचिंग को भी हाइड कर सकते हो। यहाँ पर कॉलम्स को हाइड करना है तो यहाँ पर फ्रीज करके भी आप इस तरह से हाइड कर सकते हो। तो नेक्स्ट यहाँ पर लॉक का सिंबल आपको दिखाई दे रहा होगा, लॉक। तो आप अगर यहाँ पर किसी भी लेयर को लॉक कर देते हो, यहाँ पर अगर मैं समझो यहाँ पर डायमेंशन के लेयर को यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो देखिए ये लेयर जो है लॉक हो गया है। तो लॉक होने से हमारा लेयर थोड़ा सा यहाँ पर फेंट दिखाई देता है। तो जो लेयर आपने लॉक किया हुआ है उसमें आप कोई भी काम नहीं कर पाएंगे, ना ही उसे डिलीट कर पाएंगे, ना ही उसे मॉडिफाई कर पाएंगे। तो कोई भी लेयर अगर आप यहाँ पर लॉक कर देते हो तो उसे कभी भी आप मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे। तो अगर मैं ये सारे प्लान को सेलेक्ट करके अगर डिलीट भी कर देता हूँ, यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ मैं, देखिए तो मैंने सारे प्लान को डिलीट कर दिया, मगर हमारा जो यहाँ पर आप डायमेंशन को देख सकते हो, क्योंकि ये लॉक था इसलिए ये डिलीट नहीं हुआ। तो इस तरह से आप अपने किसी भी लेयर को अगर लॉक कर देते हो तो उसमें कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट इसमें देखते हैं बटन। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर कलर्स अवेलेबल है सारे layers के। तो अगर आप अपने किसी भी ऑब्जेक्ट का कलर चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर आप इजीली कर पाएंगे। अगर आप विदाउट लेयर अगर किसी का कलर चेंज करना चाहोगे तो आपको उसे सिलेक्ट करना पड़ेगा एक एक करके। तो अगर आपका प्लान ज़्यादा बड़ा होगा तो आपको सारे लाइन सिलेक्ट करने में बहुत टाइम लग सकता है। तो इसलिए मैं यहाँ पर layers का इस्तेमाल करूँगा। यहाँ पर मैं समझो फर्नीचर का कलर यहाँ पर मैं चेंज करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर आपको कलर में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आप चेंज कर दीजिए रेड। तो देखिए यहाँ पर सारे फर्नीचर जो है रेड कलर में नज़र आ रहे हैं। तो इस तरह से हम लोग layers का इस्तेमाल करते हैं। तो उम्मीद है आपको यहाँ पर layers के फ़ायदे आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए अब हम लोग layers को किस तरह से क्रिएट करते हैं और इसका इस्तेमाल किस तरह से कर सकते हैं इसे देखते हैं। तो चलिए अब हम लोग सीखते हैं कि autocad में हम layers किस तरह से बना सकते हैं और इसका किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको अगर कोई भी लेयर बनाना है तो आपको सबसे पहले यहाँ पर लेयर प्रॉपर्टीज़ में जाना होगा। तो देख सकते हो यहाँ पर आप लेयर प्रॉपर्टीज़, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपका एक लेयर प्रॉपर्टीज़ का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप इसे कहीं पर भी मूव कर पाएंगे इस स्ट्रिप का इस्तेमाल करके, और इसका इस्तेमाल करके आप इसे क्लोज कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने इस डायलॉग बॉक्स को यहाँ पर ओपन कर लिया है, थोड़ा सा इसे साइज में बड़ा कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर पहले से एक लेयर बना हुआ है जो कि autocad हमें प्रोवाइड करता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसके सेटिंग्स, तो कलर जो है पहले से वाइट है, इसलिए हम लोग जब autocad स्टार्ट करते हैं तो हमारे सारे लाइंस वाइट कलर में ड्रॉ होते हैं, क्योंकि यहाँ पर पहले से ही डिफॉल्ट में वाइट कलर इस लेयर में सेट होता है। तो यहाँ पर लाइन टाइप यहाँ पर कंटिन्यूअस है, तो हम लोग जब autocad को स्टार्ट करते हैं तो लाइंस हमारे जनरली कंटिन्यूअस में ड्रॉ होते हैं, क्योंकि यहाँ पर पहले से ही लेयर में सेट होता है कि कंटिन्यूअस टाइप। ओके, और लाइन वेट यहाँ पर डिफॉल्ट यहाँ पर सेट है। तो यहाँ पर हम लोग अगर लेयर में काम नहीं भी करते हैं तब भी हम एक लेयर में ज़रूर काम करते हैं, क्योंकि एक लेयर हमें autocad प्रोवाइड करता है। तो चलिए हम लोग एक्स्ट्रा layers बनाते हैं अपने फील्ड के अनुसार। अगर आप CIVIL में हो तो अलग अलग layers बना सकते हो, अगर आप मैकेनिकल में हो तो उसके अलग layers बना सकते हो। CIVIL में अगर आप कोई प्लान बना रहे हो तो उसमें आपके छज्जा, windows, walls, hatching, columns, staircase, porch और यहाँ पर और भी डायमेंशंस होते हैं। तो इस तरह के layers आप प्लानिंग में क्रिएट कर सकते हो CIVIL वाले। और अगर आप मैकेनिकल के स्टूडेंट हो तो मैकेनिकल वाले जनरली यहाँ पर डायमेंशन की लेयर बना सकते हैं, हिडन लाइंस की, सेंटर लाइंस की, यहाँ पर हैचिंग्स की, ऑब्जेक्ट लाइंस की layers बना सकते हैं, यहाँ पर टेक्स्ट की लेयर बना सकते हैं, टॉलरेंस वगैरह होगा उसकी लेयर बना सकते हैं अलग से। तो इस तरह के layers आप अलग अलग बना सकते हो और उन्हें ग्रुप कर सकते हो और उन ग्रुप के हिसाब से उन्हें उसकी प्रॉपर्टी असाइन कर सकते हो। तो यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ का मतलब है कि उसे आप कोई कलर दे सकते हो, टाइप दे सकते हो, लाइन वेट दे सकते हो। तो इस तरह से आप उसके प्रॉपर्टीज़ असाइन कर सकते हो। तो चलिए हम लोग लेयर क्रिएट करते हैं। तो लेयर क्रिएट करने के लिए यहाँ पर एक बटन है क्रिएट न्यू लेयर। तो आप अल्ट प्लस एन भी यहाँ पर प्रेस कर सकते हो, इसका शॉर्टकट है अल्ट प्लस एन, या फिर आप यहाँ पर क्लिक करके भी बना सकते हो। सेकंड लेयर भी यहाँ पर भी एक लेयर आप क्लियर कर सकते हो, इसका भी इस्तेमाल हम लोग न्यू लेयर क्रिएट करने के लिए करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर अगर आपको कोई लेयर डिलीट करना है तो आप इस बटन से डिलीट कर सकते हो। और यहाँ पर जो लास्ट बटन है, यहाँ से आपको अगर इस लेयर का इस्तेमाल करना है अपने प्लान में तो इस बटन पे क्लिक करके इस्तेमाल कर सकते हो। तो फिलहाल हमें इसका इस्तेमाल नहीं करना है, फिलहाल हम लोग न्यू लेयर बना लेंगे। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक न्यू लेयर क्रिएट हो गया है जिसका नाम आया है यहाँ पर लेयर वन। तो हम लोग इसका नाम चेंज कर देते हैं। यहाँ पर मैं डालता हूँ वन डॉट, तो वन डॉट यहाँ पर लेयर का नाम डाल देते हैं। तो मैं यहाँ पर प्लान के हिसाब से layers बनाऊंगा। तो यहाँ पर वॉल की लेयर आप बना सकते हो और यहाँ पर आप इसके कलर असाइन कर सकते हो। तो वॉल का जो कलर आपको चाहिए वो कलर यहाँ पर आप असाइन कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर क्लिक करने के बाद समझो मुझे यहाँ पर ब्लू कलर चाहिए तो ब्लू कलर मैंने सियान कलर यहाँ पर अप्लाई कर दिया। और यहाँ पर लाइन टाइप यहाँ पर मैं कंटिन्यूअस रखूंगा क्योंकि वॉल्स हमारे जनरली कंटिन्यूअस में ड्रॉ होंगे। लाइन वेट चाहो तो आप इसे चेंज कर सकते हो। अगर आपको प्रिंट करते वक्त आपके वॉल के लाइंस डार्क चाहिए तो यहाँ पर आप वॉल के लाइंस को डार्क भी ले सकते हो। देखिए मैंने यहाँ पर लाइन वेट सिलेक्ट कर लिया है। आपको अगर नहीं चाहिए तो आप नॉर्मली डिफ़ॉल्ट यहाँ पर रख दीजिए। तो मैंने यहाँ पर तीन सेटिंग कर दिए हैं। चलिए नेक्स्ट लेयर बनाते हैं, न्यू लेयर। तो यहाँ पर और मैं सेकंड लेयर बना लेता हूँ। यहाँ पर मैं विंडो की लेयर बनाता हूँ। तो विंडो की लेयर बनाएंगे। विंडो का कलर जो आपको रखना है यहाँ पर विंडो का कलर रख दीजिए। समझो मैं यहाँ पर पिंक कलर रख देता हूँ। ओके, तो विंडो का लाइन टाइप तो कंटिन्यूअस ही होता है। लाइन वेट यहाँ पर मैं ज़्यादा नहीं रोकूंगा, तो यहाँ पर मैं डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ लाइन वेट इसका और यहाँ पर मैं ओके कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर लाइन वेट डिफ़ॉल्ट कर दिया है। चलिए नेक्स्ट लेयर बनाते हैं। यहाँ पर थर्ड लेयर मैं यहाँ पर छज्जा की बना देता हूँ। तो ये कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कितने ग्रुप्स तैयार करना चाहोगे। तो आपको जितना डिटेल में आपको वर्क करना है उतने layers बना सकते हो। आप चाहो तो पाँच लेयर में काम कीजिए, चाहो तो दस लेयर में काम कीजिए, आप चाहो तो बीस लेयर भी बना सकते हो। तो अलग अलग ऑब्जेक्ट के हिसाब से आप अलग अलग layers बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं छज्जा का कलर यहाँ पर सेट कर देता हूँ, कोई ब्लू कलर या फिर ग्रीन कलर सेट कर देते हैं। तो यहाँ पर जो लाइन टाइप होगा छज्जा का वो हम लोग जनरली हिडन में दिखाते हैं। तो यहाँ पर मैं कंटिन्यूअस की जगह हिडन पे क्लिक करूंगा। यहाँ पर देखिए हिडन देख सकते हैं आप। अगर आपके कंप्यूटर में यहाँ पर हिडन नहीं आ रहा है तो यहाँ पर लोड कर लीजिए। लोड करने के बाद यहाँ से आपको हिडन पे सिलेक्ट करना है या फिर क्लिक करके एच प्रेस करना है। एच एच प्रेस करेंगे तो हिडन आपके सामने आ जाएगा और ओके कीजिए।
तो यहाँ पर देख सकते हो कि हिडन आपका यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है और ओके प्रेस कर देना है। तो यहाँ पर हिडन सेट हो जाना चाहिए इस तरह से। लाइन वेट हम लोग सेट नहीं करेंगे यहाँ पर। नेक्स्ट लेयर मैं बना लेता हूँ यहाँ पर फोर्थ लेयर। तो फोर्थ लेयर यहाँ पर डोर बना देता हूँ, डोर्स, और डोर के लिए एक कलर असाइन कर देता हूँ। यहाँ पर कोई भी कलर असाइन कर सकते हो। यहाँ पर हिडन में डोर हम नहीं बनाते, तो यहाँ पर मैं कंटिन्यूअस सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो कंटिन्यूअस सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ओके, तो यहाँ पर कंटिन्यूअस सेट हो गया। नेक्स्ट लेयर बनाते हैं कॉलम के लिए। तो यहाँ पर मैं फिफ्थ लेयर बना लेता हूँ कॉलम, और कॉलम के लिए यहाँ पर मैं कलर सेट कर देता हूँ कुछ रेड कलर का, ओके। और यहाँ पर कंटिन्यूअस टाइप ही रखेंगे। नेक्स्ट लेयर यहाँ पर बनाते हैं सिक्स लेयर। तो यहाँ पर मैं हैचिंग की लेयर बनाता हूँ। तो हैचिंग का कलर हम लोग यहाँ से सेट कर सकते हैं, कुछ मैं थोड़ा पिंक टाइप का ले लेता हूँ। यहाँ पर कंटिन्यूअस रखेंगे इसे भी। सेवन्थ लेयर बनाएंगे, सेवन डॉट। यहाँ पर हम लोग डायमेंशन की लेयर बना सकते हैं, डायमेंशंस, और यहाँ पर हम लोग डायमेंशंस का भी यहाँ पर ग्रे कलर रख देते हैं थोड़ा, और यहाँ पर हम लोग कंटिन्यूअस ही रखेंगे इसे भी। उसके बाद एट्थ हम लोग यहाँ पर बनाएंगे फर्नीचर की लेयर, और उसके बाद यहाँ पर फर्नीचर का कलर असाइन कर देंगे, कोई भी कलर आप रख सकते हो। कंटिन्यूअस रखेंगे, लाइन वेट कुछ नहीं यहाँ पर। तो नेक्स्ट यहाँ पर नाइन्थ लेयर हम लोग बनाते हैं टेक्स्ट के लिए। तो यहाँ पर टेक्स्ट हम लोग जो लिखते हैं उसके लिए हम लोग एक लेयर बना लेंगे। टेक्स्ट का कलर यहाँ पर कोई अच्छा सा कलर सेलेक्ट कर लेते हैं, येलो कलर ठीक रहेगा। तो ये भी कंटिन्यूअस में होगा। उसके बाद हम लोग और भी लेयर बना सकते हैं। यहाँ पर टेंथ लेयर हम लोग यहाँ पर स्टेयर की बना सकते हैं। स्टेयरकेस के लिए एक अलग अलग कलर असाइन कर देते हैं यहाँ पर। यहाँ पर कंटिन्यूअस रख सकते हो, हिडन भी रख सकते हो यहाँ पर। और एक लेयर बना लेते हैं यहाँ पर इलेवेंथ लेयर। पोर्च अगर है आपके इसमें तो पोर्च की लेयर आप बना सकते हो। तो पोर्च में यहाँ पर जो कलर होगा, यहाँ पर आप कोई भी कलर डाल सकते हो पोर्च के लिए। और यहाँ पर कंटिन्यूअस की जगह हिडन सेलेक्ट कर लेते हैं, ओके। इस तरह से आप प्रॉपर्टी असाइन कर सकते हो आपके अपने layers के हिसाब से। तो इस तरह से आप अलग अलग layers क्रिएट कर सकते हो। जितने ऑब्जेक्ट्स आप अपने प्लान में बनाएंगे उतने आप यहाँ पर layers तैयार कर सकते हो। आप चाहो तो इससे कम भी layers में काम कर सकते हो जितनी आपको रिक्वायरमेंट है। तो चलिए मैंने यहाँ पर सारे layers बना दिए हैं और उसके हिसाब से मैंने अलग अलग कलर असाइन कर दिए हैं। उसके बाद लाइन टाइप भी यहाँ पर सेट कर दिया है और लाइन वेट भी सेट कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि सारे layers यहाँ पर ऑन है, सारे layers यहाँ पर अनलॉक्ड हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, सब अनलॉक होने चाहिए, सारे layers ऑन होने चाहिए यहाँ पर। अब मैं यहाँ पर अगर आपको यहाँ पर इस लेयर का नाम चेंज करना है तो आप इस पर राइट क्लिक कर सकते हो और यहाँ पर रीनेम इसे कर सकते हो। तो रीनेम करके आप इसका नाम कभी भी चेंज कर सकते हो। डिलीट करना है तो सिलेक्ट करके यहाँ पर आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो डिलीट लेयर पे, या फिर राइट क्लिक करके यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा डिलीट लेयर। तो मैं यहाँ पर इसे क्लोज कर देता हूँ अब। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर सारे layers हमारे आ चुके हैं। तो इसी पर आपको क्लिक करके आप अपने लेयर को इस्तेमाल कर सकते हो यहीं से। अब हमें लेयर प्रॉपर्टीज़ में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो लेयर प्रॉपर्टीज़ में सिर्फ हम लोग उसकी सेटिंग्स करने के लिए जाते हैं। तो अब हम लोग यहीं से सारे layers को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि layers का इस्तेमाल हम लोग कैसे कर सकते हैं अपने प्लान में। तो अगर आपके प्लान में आपको वॉल्स बनाने हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ से सिलेक्ट करेंगे वॉल्स लेयर। तो यहाँ पर मैं वॉल लेयर सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद वॉल्स को हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। तो मैं यहाँ पर लाइन से एक रूम बना लेता हूँ। यहाँ पर ten feet by ten feet, ortho on कर लेते हैं यहाँ पर। तो ऑर्थो ऑन करने के बाद टेन एंटर, टेन फीट डालते हैं यहाँ पर, एंटर करेंगे तो यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ होगी टेन फीट की। मैं वर्टिकली टेन फीट जाता हूँ, वापस ten feet enter, horizontally ten feet, ten feet enter and then vertically ten feet enter. तो यहाँ पर टेन बाई टेन का मैंने यहाँ पर एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लिया है। अब मैं थोड़ा सा मूव कर लेता हूँ इसे और इसे हम लोग वॉल थिकनेस डाल देते हैं ऑफसेट करके, O for offset, O enter. उसके बाद यहाँ पर नाइन इंच हम लोग सेट करेंगे वॉल की थिकनेस, एंटर, और यहाँ पर मैं इसे थिकनेस में ऑफसेट कर देता हूँ। अब मैं इसे फिलेट कर दूंगा, एफ एंटर, और यहाँ पर मैं फिलेट कर सकता हूँ, स्पेस, यहाँ पर फिलेट, स्पेस, यहाँ पर फिलेट, स्पेस, यहाँ पर फिलेट। तो यहाँ पर फिलेट कर दिया है। तो हमारे यहाँ पर वॉल के लाइंस ड्रॉ हो चुके हैं। अगर आपको यहाँ पर डोर के ओपनिंग्स बनाने हैं तो मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ और यहाँ पर मैं डोर बना देता हूँ, ओ फॉर ऑफसेट। यहाँ पर मैं डोर फिलहाल फोर फीट का रखना चाहता हूँ तो मैं हाफ ऑफसेट करूँगा टू फीट। तो टू फीट में मैं यहाँ पर ऑफसेट कर दूंगा, यहाँ पर ट्रिम कर देंगे इसके बीच के लाइंस। तो ओपनिंग्स भी आपको इसी लेयर में बनाना है, वॉल्स के लेयर में। तो देखिए हमारे जो वॉल के कलर है वो ब्लू कलर के आए हैं, क्योंकि हमने वॉल की लेयर में जो सेट किया था ब्लू कलर, वही कलर का यहाँ पर वॉल्स आएंगे। उसी तरह से जो सेटिंग्स हमने वॉल के लेयर में किए थे यहाँ पर भी वही सेटिंग दिखाई दे रहे हैं। आपको याद रखना है कि अब आपको यहाँ से कोई सेटिंग्स नहीं करना है, यहाँ से कुछ भी चेंज नहीं करना है, यहाँ पर आपको बाय layers ही रखना है। तो यहाँ पर सारे जो है यहाँ पर बाय layers ही रखना है। तो अगर आप यहाँ से कोई भी सेटिंग चेंज करते हो, जैसे कि वॉल का कलर यहाँ पर अगर आप चेंज करते हो कोई भी, तो यहाँ पर ब्लू कर देता हूँ, तो देखिए यहाँ पर सारे वॉल्स के लाइंस यहाँ पर ऑटोमेटिकली ब्लू कलर में हो गए हैं। चलिए अब हम लोग यहाँ पर इसके विंडोज़ बनाते हैं। तो मैं यहाँ पर लेयर सेलेक्ट कर लेता हूँ विंडो का। तो यहाँ पर मैं विंडो सेलेक्ट करता हूँ लेयर में और उसके बाद हम लोग विंडो के यहाँ पर सिंबल्स बनाएंगे। तो आप चाहो तो डायरेक्ट यहाँ पर बना सकते हो या फिर आप यहाँ पर एक ब्लॉक क्रिएट करके कॉपी करके यहाँ पर रख सकते हो। तो दोनों मेथड आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो फिलहाल मैं साइड में यहाँ पर बना लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं रेक्टेंगल बनाता हूँ, R E C for rectangle. Click करके यहाँ पर मैं एक रेक्टेंगल क्रिएट कर देता हूँ, वन पॉइंट सॉरी यहाँ पर फोर फीट कॉमा, यहाँ पर थिकनेस डाल देंगे नाइन इंच, एंटर। और उसके बाद मैं यहाँ पर इसका सिंबल ड्रॉ कर देता हूँ, यहाँ पर ऑफसेट कर देते हैं इसे वन इंच, एंटर, और यहाँ पर ऑफसेट कर देंगे दोनों तरफ और बीच की लाइन डिलीट। तो यहाँ पर हमने विंडो को ड्रॉ कर लिया है। अब इसके छज्जा को ड्रॉ करते हैं। तो छज्जा को ड्रॉ करने के लिए यहाँ पर मैं छज्जा की लेयर सेलेक्ट करता हूँ। छज्जा की लेयर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मैं छज्जा के लाइंस बनाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं सिक्स इंच एक्स्ट्रा लेता हूँ। ऊपर की तरफ यहाँ पर one feet and six inch, enter. फिर से यहाँ पर मैं फाइव फीट ले लेता हूँ और नीचे की तरफ यहाँ पर one feet six inch, enter, escape. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे जो छज्जा के लेयर में जो हमारा ड्रॉ हुआ है, हमारे हिडन लाइन में ड्रॉ हुआ है सारे छज्जा, और कलर भी यहाँ पर ग्रीन कलर में आया हुआ है। तो यहाँ पर जो लाइन टाइप है थोड़ा सा हमें स्केल इसका चेंज करना होगा। तो अगर आपको स्केलिंग के बारे में जानना है तो मैंने अपने वीडियोस में डाला हुआ है, तो आप उसे भी देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट करता हूँ इन लाइन्स को। तो इसे आप पॉली लाइन से भी ड्रॉ कर सकते हो ताकि ये जॉइंट रहे। तो पॉली लाइन से आप ड्रॉ करेंगे तो ये जॉइंट रहेगा। तो मैं इस इस लाइन को डिलीट कर देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है। इन तीनों को सेलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक, प्रॉपर्टीज़ में जाते हैं और प्रॉपर्टीज़ में यहाँ पर आप देख सकते हो लाइन टाइप स्केल। तो इसे बढ़ा देते हैं ताकि हमारे डॉट की साइज़ यहाँ पर बढ़ जाए। तो टेन करते हैं, देखिए दिखाई दे रहा है टेन, थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं फिफ्टीन और यहाँ पर क्लोज कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने एक ब्लॉक क्रिएट कर लिया है विंडो के लिए। अब हम लोग इसे फिट कर देते हैं, यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और इसे कॉपी करेंगे, C O for copy, C O enter, और मिड पॉइंट से इसे कैप्चर करेंगे और हम यहाँ पर फिट कर देंगे। उसी तरह से आप इसे आप इसे रोटेट कर सकते हो, R O for rotate, R O enter, click करेंगे, नीचे की तरफ रोटेट कर लेंगे। अगर आपको इन कमांड्स के बारे में नहीं पता है तो आप मेरे दूसरे वीडियोस देख सकते हो, उसमें मैंने इन कमांड्स को डिटेल में कवर अप किया है। तो मैं इसे मिरर कर देता हूँ, एम आई फॉर मिरर, और यहाँ पर एक्सिस लाइन दे देंगे, ऊपर एक क्लिक, नीचे एक क्लिक और एंटर कर देंगे। देख सकते हो यहाँ पर मैं इसे कॉपी कर सकता हूँ, यहाँ पर सी ओ फॉर कॉपी, और इस विंडो को यहाँ पर रख देंगे और ये वाले विंडो को कॉपी करके हम लोग यहाँ पर रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे विंडोज़ को फिट कर लिया है। यहाँ पर एक मैं आपको प्रॉब्लम बताना चाहूँगा, जैसा कि आपने आप अगर कोई वॉल ड्रॉ कर रहे हो तो समझो मैं मुझे यहाँ पर फाइव फीट की एक वॉल ड्रॉ करनी है। तो यहाँ पर मैं फाइव फीट एंटर कर देता हूँ, ऊपर की तरफ फाइव एंटर, सॉरी यहाँ पर फाइव फीट डालना पड़ेगा, फाइव फीट इस तरफ फाइव फीट एंटर और नीचे की तरफ फाइव फीट एंटर। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो वॉल्स की लाइन यहाँ पर ड्रॉ किए हैं उसे मैं ऑफसेट कर देता हूँ नाइन इंच और यहाँ पर फिलेट कर देते हैं एफ एंटर।
तो यहाँ पर मैं रिपीट कर रहा हूँ, स्पेस प्रेस करके कमांड्स को रिपीट। तो यहाँ पर मैंने वॉल्स तो ड्रॉ कर लिए हैं, मगर यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो गई है, मैंने इसे छज्जा की लेयर में ड्रॉ कर दिया है। तो देखिए यहाँ पर जो वॉल के लाइन से सारे डॉटेड आ गए हैं। तो यहाँ पर अब अगर आपने इस तरह से ड्रॉ कर लिया है तो आप इजीली इसे चेंज कर सकते हैं। तो चेंज करने के यहाँ पर दो मेथड्स हैं। एक तो इस वॉल को सिलेक्ट करना होगा और यहाँ पर जाके आपको यहाँ पर वॉल पर क्लिक करना होगा। तो देखिए इसका लेयर जो है हमने इजीली चेंज कर लिया है। इसी तरह से अगर आप इसे, मैं कंट्रोल जेड करके वापस आ जाता हूँ, तो इस तरह से आप मैच प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके भी layers को चेंज कर सकते हो। जैसा कि मैं यहाँ पर मैच प्रॉपर्टी पे क्लिक करता हूँ, फर्स्ट आपको इस ब्लू लाइन पे क्लिक करना है और उसके बाद इन सारे लाइंस पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आप लेयर चेंज कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर दिखाएगा कि ये वॉल है। अगर आप इस लाइन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर दिखाएगा ये छज्जा की लाइन है। इसी तरह से आप विंडो पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप विंडो के लाइन को डिटेक्ट कर सकते हो। तो इस तरह से इजीली अलग अलग लाइन्स को आप डिटेक्ट कर सकते हो लेयर का इस्तेमाल करके। तो चलिए इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं डोर्स ड्रॉ कर लेता हूँ। तो मैं कंट्रोल प्लस थ्री, यहाँ पर सबसे पहले आपको लेयर सेलेक्ट करने करना है डोर्स का, और उसके बाद ही यहाँ पर डोर्स यहाँ पर इंसर्ट करने हैं। तो कंट्रोल प्लस थ्री ड्रॉ कर लेता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर डोर इंपेरियल यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, डोर इंपेरियल, और यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और इसे कट कर देते हैं। तो यहाँ पर डोर हमें मिल गया है। अब मैं इसे क्लिक करके इसे नब्बे डिग्री ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करके नब्बे डिग्री ओपन, और यहाँ पर मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, यहाँ पर कुछ टू फीट का, तो यहाँ पर मैं दो फीट का कर देता हूँ। और इसे मिरर करूँगा मैं, सिलेक्ट और M I for mirror, enter, click और क्लिक, तो यहाँ पर एंटर करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ड्रॉ कर लिया है। यहाँ पर डोर को कॉपी करेंगे इसे इस पॉइंट से, और यहाँ पर मैं यहाँ पर फिट कर दूंगा इसे। तो यहाँ पर हमने डोर को भी फिट कर लिया है। उसी तरह से अगर आपको यहाँ पर कोई टेक्स्ट लिखना है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर टेक्स्ट की लेयर को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर टेक्स्ट लेके आप यहाँ पर लिख सकते हो और यहाँ पर उसकी साइज़ डाल सकते हो ten feet by ten feet. यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर इसकी साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हैं हम लोग। तो यहाँ पर साइज़ डाल देता हूँ यहाँ पर वन फीट, एंटर, और साइड पे क्लिक, और इसे आप ड्रैग करके रख सकते हो। इस तरह से आप यहाँ पर विंडो और डोर के यहाँ पर टैगिंग कर सकते हो। आप चाहो तो टेक्स्ट की लेयर में भी ये टैग कर सकते हो या फिर अलग अलग लेयर इसके लिए भी बना सकते हो, जैसे कि विंडो टैग अलग लेयर में और डोर के टैग्स अलग लेयर में, मगर उसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप डब्ल्यू डाल सकते हो, डब्ल्यू यहाँ पर विंडो के लिए मैं डब्ल्यू टाइप कर देता हूँ और यहाँ पर मैं साइज सेलेक्ट कर देता हूँ सिक्स इंच, एंटर, और यहाँ पर साइड पे क्लिक। इसी को हम कॉपी करेंगे, सी ओ फॉर कॉपी, ऑर्थो मोड को ऑफ कर लेंगे और यहाँ पर कॉपी कर देंगे इन टेक्स्ट को। और यहाँ पर डोर के लिए भी मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ सबसे पहले डोर के लिए, और यहाँ पर हम लोग डबल क्लिक करके इसे एडिट कर देंगे, डी प्रेस करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर हमारा डोर भी ड्रॉ हो जाएगा। यहाँ पर हमने टैगिंग कर दिया है। हैचिंग के लिए सबसे पहले आपको हैचिंग सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर हैच लिख सकते हो आप। उसके बाद यहाँ पर ब्रिक वर्क और उसके बाद आप यहाँ पर हैचिंग अप्लाई कर सकते हो। देखिए हैचिंग का कलर भी हमारे लेयर के हिसाब से आ रहा है। और यहाँ पर आप स्केल सेट कर सकते हो अपने हैचिंग का। तो यहाँ पर मैं टेन एंटर कर देता हूँ तो हमारे हैचिंग के भी यहाँ पर सेटिंग हो चुका है। और यहाँ पर आपको अगर डायमेंशनिंग करना है तो डायमेंशन लेयर सेलेक्ट कीजिए। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि सबसे पहले आप लेयर को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद उस लेयर में काम कीजिए। अगर आप बाद में layers को चेंज करोगे तो आपका टाइम वेस्ट होगा इसमें। तो चलिए अब हम लोग इसमें डायमेंशनिंग भी कर देते हैं यहाँ पर। तो डायमेंशनिंग के लिए मैं यहाँ पर लीनियर ले लेता हूँ, यहाँ से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक मैं यहाँ पर डायमेंशन कर देता हूँ। देख सकते हो यहाँ पर साइज़ बहुत ही छोटी आ रही है और ये साइज़ जो है मीटर में आ रही है। तो चलिए इसकी सेटिंग भी हम लोग कर लेते हैं। डी एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर मॉडिफाई करेंगे। मॉडिफाई करने के बाद यहाँ पर हम लोग डेसिमल की जगह यहाँ पर आर्किटेक्चरल सेलेक्ट करेंगे अगर आपको फीट इंचेस में चाहिए। उसके बाद यहाँ पर फीट में जाना है आपको और यहाँ पर ओवरऑल स्केल को चेंज कर देना है। यहाँ से आप अपने डायमेंशन की ओवरऑल साइज़ बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ यहाँ पर फाइव, तो पाँच गुना यहाँ पर साइज़ बढ़ जाएगी। ओके कर देते हैं और क्लोज कर देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर अब एक्यूरेट डायमेंशन यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर साइज़ और भी बढ़ाना पड़ेगा हमें, डी एंटर मॉडिफाई और यहाँ पर फिट फाइव की जगह यहाँ पर हम लोग ट्वेंटी कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारी साइज़ जो है बीस गुना यहाँ पर बड़ी हो जाएगी। इस तरह से अलग अलग डायमेंशंस आप यहाँ पर डाल सकते हो, आउटर डायमेंशंस, और चाहो तो इनर डायमेंशन भी यहाँ पर आप प्लेस कर सकते हो कुछ इस तरह से। तो हमने ये जो प्लान बनाया है ये पूरी तरह से एक लेयर में बनाया है। इसी तरह से आपको फर्नीचर इंसर्ट करने हैं तो फर्नीचर के लेयर में लेकर आप फर्नीचर के लाइंस, उसके बाद पोर्च, उसके बाद स्टेयरकेस, टेक्स्ट, ये सारे layers आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि अब आप किसी भी लेयर को अगर आपको कलर चेंज करना है तो आप इजीली डायरेक्टली कहीं से भी आप लेयर के कलर को इजीली चेंज कर पाएंगे। देखिए सारे विंडोज़ चेंज हो गए। इसी तरह से आपको अगर यहाँ पर हैचिंग का कलर चेंज करना है तो हैचिंग के लेयर को भी आप इस तरह से चेंज कर सकते हो। किसी भी लेयर को आप हाइड और शो कर सकते हो, जैसे कि डायमेंशन की लेयर को आप हाइड यहाँ पर कर सकते हो, टर्न ऑफ, और यहाँ पर टर्न ऑन भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप अपने यहाँ पर टेक्स्ट को हाइड कर सकते हो, यहाँ पर टर्न ऑफ, या फिर लॉक कर देंगे तो इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होगा। तो लॉक करने के बाद देखिए आप इसे डिलीट भी नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो लॉक होगा लेयर उसमें कोई भी चेंजेस आप नहीं कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं इसे अनलॉक कर देता हूँ, सबसे पहले मैं यहाँ पर लेयर प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ।
तो अगर यहाँ पर आप अगर प्लॉट में यहाँ पर एक ऑप्शन है प्लॉट करके, तो अगर आप यहाँ पर किसी भी लेयर को प्लॉट में यहाँ पर ऑफ कर देते हो, जैसे कि मैं समझो यहाँ पर डोर्स को यहाँ पर प्लॉट में यहाँ पर डिसेबल कर देता हूँ, तो अगर आप इसकी पी डी एफ तैयार करोगे या फिर प्रिंट करोगे तो उसमें ये जो डोर का लेयर होगा ये प्रिंट नहीं होगा। इसी तरह से आप अगर यहाँ पर आपको अगर फर्नीचर के लेयर को प्रिंट नहीं करना है तो यहाँ पर आप इस प्लॉट के लेयर को ऑफ कर सकते हो। तो जब हम लोग इसे पी डी एफ में कन्वर्ट करेंगे या फिर प्रिंट करेंगे तो फर्नीचर्स प्रिंट नहीं होंगे, मगर फर्नीचर्स यहाँ पर दिखाई देंगे। जैसा कि आप देख सकते हो डोर्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, मगर अगर मैं इसे कंट्रोल पी करता हूँ, यहाँ पर प्लॉट करता हूँ इसे पी डी एफ में कन्वर्ट करने के लिए, तो यहाँ पर मैं D W G to P D F ले लेता हूँ और यहाँ पर कोई भी साइज़ आप सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से आप विंडो सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर मैं इस विंडो को सिलेक्ट कर लेता हूँ, सेंटर प्लॉट। यहाँ पर मैं प्रीव्यू करके देखता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारे प्लान में यहाँ पर डोर्स नज़र नहीं आ रहे। तो जिस लेयर को आप अपने layers में प्लॉट को डिसेबल कर दोगे तो वो हमारा पी डी एफ में या फिर प्रिंट में नजर नहीं आएगा। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। तो इसी तरह से यहाँ पर आपको जो भी लेयर आपको यहाँ पर प्रिंट नहीं करना है, आपका कोई रफ वर्क हो सकता है या फिर आपने कोई कंस्ट्रक्शन लाइंस लिए हुए हैं, तो आप उस लेयर को यहाँ पर ऑफ कर सकते हो। यहाँ पर आप डिसेबल करके उसकी प्रिंट को डिसेबल कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको इनेबल रखना है अगर आपको सारे यहाँ पर चाहिए तो। और भी यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि ट्रांसपेरेंसी, अगर इसकी वैल्यू आप बढ़ाते हो तो हमारे layers जनरली ट्रांसपेरेंट होते जाएंगे। मतलब यहाँ पर ट्रांसपेरेंट का मतलब आपको पता होगा। तो यहाँ पर अगर मैं टेक्स्ट की लेयर लेता हूँ, इसे मैं वैल्यू कर देता हूँ यहाँ पर नाइन्टी परसेंट, तो नाइन्टी परसेंट ट्रांसपेरेंट हो जाएगा हमारा। जो आप देख सकते हो हमारा जो यहाँ पर टेक्स्ट है वो बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट नज़र आ रहा है। तो नब्बे परसेंट ट्रांसपेरेंट है, अगर हंड्रेड परसेंट कर देंगे तो वो पूरी तरह से हाइड हो जाएगा। तो इस तरह से ज़ीरो रखना है पूरी तरह से विजिबल रखने के लिए। तो इस तरह से बहुत सारे लोग यहाँ पर layers का इस्तेमाल करते हैं और जनरली प्रोफेशनल वर्क में layers का इस्तेमाल ज़रूर करना है, क्योंकि layers का इस्तेमाल करके अगर आप कोई भी ड्राइंग बनाते हो तो बाद में उसकी मॉडिफिकेशन या फिर प्रेजेंटेशन करना बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है। तो याद रखिए, इसके आगे अगर आप कोई भी प्लान बनाओ, कोई भी ड्राइंग बनाओ आप अपने autocad में, उसमें आप layers का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो उम्मीद है कि आपको Layers Toolbar अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर इसमें आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। इसी तरह के बहुत से वीडियोस मैंने अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड किए हुए हैं, आप चाहो तो उन वीडियोस को देख सकते हो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट करके आप हमें कोई भी डाउट पूछ सकते हो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।